Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, CCL products की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, जो कि कवर करेंगे। और गाइस पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे, लैक्स में नंबर्स दिए गए हैं। इनकम की बात करें, कंपनी का जो इनकम है 730.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 665.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 522.4 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है, लेकिन एक्सपेंसेस 660.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 598.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 427.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंस बहुत ज़्यादा हुआ है और ये एक्सपेंस गाइस इंक्रीज हुआ है कंपनी का मटेरियल कॉस्ट में 464.5 करोड़ का, जो कि देख सकते हैं ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा किया गया। इसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 70.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 66.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 94.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 65 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 63 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 85 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। EPS four rupees four point eight nine rupees का ईपीएस है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो क्वार्टर एंडेड में ईयर ऑन ईयर की इनकम प्रॉफिट में डाउन है, बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज किया है। फिनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम है 2660 करोड़ का, 23 में 2074.4 करोड़ का इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस हुआ है 2383.7 करोड़ का और 23 में 1769.4 करोड़ का। एक्सपेंस जबकि बहुत ज़्यादा, इनकम भले देखा जाए तो डाउन इंक्रीज है, लेकिन एक्सपेंस बहुत ज़्यादा है, जिसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 250 करोड़ का और 23 में 283.9 करोड़ का डाउन देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 235.4 करोड़ का और 23 में 309 करोड़ का डाउन देखने को मिल रही है। ईपीएस कंपनी का है 18.76 रुपीज़ का, 23 से डाउन देखने को मिल रही है। तो गाइस कंपनी कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स अगर देखा जाए तो क्वार्टर एंडेड में ईयर ऑन ईयर की इनकम प्रॉफिट में डाउन है और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का इनकम में तो इंक्रीज है बट प्रॉफिट में डाउन है। तो गाइस कह सकते हैं यहाँ पे कंपनी कोई खास रिजल्ट पेश नहीं किया। अगर हम इसके स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम है 409 करोड़ का, पिछले में, पिछले क्वार्टर में 327.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 332.4 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों की इनकम में इंक्रीज किया है, लेकिन एक्सपेंसेस 384.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 302, 308 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 289.3 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year दोनों की एक्सपेंसेस भी इंक्रीज, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो बहुत ज़्यादा इंक्रीज तो है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा, इसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 24.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 19.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 43 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 20 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 16 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 50.3 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। ईपीएस 1.51 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा डाउन, 50% डाउन देखने को मिल रही है।
तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो एवरेज है, कोई खास रिजल्ट पेश नहीं किया। इनकम तो अच्छी ग्रोथ हो रहा है बट एक्सपेंस ज़्यादा होने के कारण ईयर ऑन ईयर और फाइनेंशियल ईयर एंडेड दोनों की प्रॉफिट में बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। अगर हम इसके शेयर की बात करें तो five hundred seventy six point zero five rupees पे क्लोज किया था कल के दिन, zero point one four percent का माइनर सा फॉल था, लेकिन वन वीक में टू परसेंट का लॉस देखने को मिल चुका, वन मंथ में टू परसेंट का लॉस दिया है, थ्री मंथ में थर्टीन परसेंट का लॉसेस मिल चुका है, सिक्स मंथ में एट परसेंट का लॉस है। मतलब गाइस कंपनी का जो शेयर है ऑलरेडी बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिल रहा है और एक सपोर्ट लेता हुआ देखने को मिल रहा है, तो और रिजल्ट इसका एवरेज पेश किया है। अब देखना ये गाइस अगर मंडे को ये कंपनी के शेयर अगर पॉजिटिव में आता है, मतलब पॉजिटिव में ओपन होता है कल अगर मंडे को ये शेयर, तो गाइस आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। लेकिन अगर निगेटिव में होता है गाइस तो आप इसमें वेट कर सकते हैं, करेक्शन और भी ज़्यादा करेक्शन हो सकता है और भी ज़्यादा लॉस देखने को मिल सकती है, तो आप वेट कर सकते हैं गाइस इसमें एंट्री करने का, फ्रेश एंट्री करने का। और एवरेज करने के लिए भी गाइस अगर आप मंडे को पॉजिटिव में ओपन होता है तो आप एवरेज कर सकते हैं, अगर निगेटिव में ओपन होता है गाइस तो आप वेट कर सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.